सब्सक्राइब कीजिए आपके अपने यूटूब चैनल मेडीसिन मन्थन को और साथी साथ बेल आइकन का बटन दबा जिससे की लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे स्वागत है दोस्तों आप सभी का आपके अपने यूटूब चैनल मेडिसिन मन्थन में जहां पर पाते हैं दवाईयों के बारे में संपूर्ण जानकारी तो दोस्तों पेस कर रहा हूँ बिलाश्टिन एंड मांटे लुकास्ट टाबलेट्स आईपी चलिए जान लेते हैं इस टाबलेट के रेट के बारे में तो दोस्तों यह टाबलेट्स आपको मार्केट में 100 रुपए से लगा कर 210 रुपए के आसपास मिल जाएगा तो दोस्तों चलिए जान लेते हैं इस टाबलेट के पापुलर ब्रांड नेम के बारे में तो दोस्तों यह टाबलेट्स आपको मार्केट में बिला जियो एम टाबलेट्स बिला अंता एम टाबलेट्स हिस्टा प्रो एम टाबलेट्स बिला कैट एम टाबलेट्स बिला मेड एम टाबलेट्स इत्यादिकी नामों से किसी भी मेड को सब या केमिस्ट की दुकान पर आसानी से उपलब्ध मिल जाएगा तो दोस्तों चलिए जान लेते हैं इस टाबलेट के यूज के बार में इस टाबलेट का प्रयोग हम पराग जोर या छी का राह हो उसको ठीक करने के लिए प्रयोग मिलाते हैं अस्थमा या दमा का विमारी हो उसमें इस टाबलेट का प्रयोग बहुती अच्छा माना जाता है गंभीर रूप से एलर्जी हो उसमें इस टाबलेट का प्रयोग बहुती अच्छा माना जाता है पुरानी से पुरानी दाद खाज खुजली हो उसको ठीक करने के लिए इस टाबलेट का प्रयोग किया जाता है सरीर पर फफोले या लाल चकत्ते हो गया हो उसमें इस टाबलेट का प्रयोग करते हैं सर्दी जुखाम हो उसमें इस टाबलेट का प्रयोग बहुती अच्छा माना जाता है मौसम चेंज होने के दवरान होने वाले सर्दी खासी खुजली को ठीक करने के लिए इस टाबलेट का प्रयोग किया जाता है सांस लेने में तकलीफ हो उसमें इस टाबलेट का प्रयोग किया जाता है सरीर पर दवा का रियक्षन हो गया हो उसमें इस टाबलेट का प्रयोग करते हैं चर्म रोग जैसी विमारी हो उसको ठीक करने के लिए इस टाबलेट का प्रयोग किया जाता है तो दोस्तों चलिए जान लेते हैं इस टाबलेट के दोज के बारे में तो दोस्तों इस टाबलेट को हम आवस्यक्ता के अनुसार दिन में एक से दो टाबलेट ले सकते हैं तो दोस्तों चलिए जान लेते हैं इस टाबलेट के साइड इफेक्ट के बारे में यदि आपने इस टाबलेट का सेवन किये है तो आपको नीम्न साइड इफेक्ट की सामना करना पढ़ सकता है ठकान लगने लगता है दस्त होने लगता है सिर में दर्द होने लगता है पेट में जलन हो सकती है बुखार आने लगता है घबराहट हो सकती है बेचैनी होने लगता है इत्यादी की समस्या है यदि आपको दिखे तो इस टाबलेट का सेवन करना बंद करे और अपने किसी दोक्टर की सलाह लें तो दोस्तों चलिए जान लेते हैं कि इस टाबलेट का प्रयोग कौन-कौन से वक्ति नहीं कर सकते हैं यदि व्यक्ति को लिवर रोग की समस्या हो दवा का एलर्जी होता हो हिर्दर रोगी हो तो व्यक्ति इस टाबलेट का सेवन ना करें दोस्तों यदि आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियों को ज्यादा से ज्यादा से शेयर करें जय हिंद जय भारत